हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से चैप्टर नंबर सेवन ट्रायंगल्स से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर टू है। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मैं video की डिस्क्रिप्शन में Playlist की लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है और इसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर टू है। In triangle ABC, AD is the perpendicular bisector of BC. See figure 7.30. So that triangle ABC is an isosceles triangle in which AB is equal to AC. देखो, इस क्वेश्चन में हमें ये बताया गया है कि ABC एक ट्रायंगल है, AD जो है BC का perpendicular bisector है। तो इससे ये पता चलता है कि जो D है ये D पॉइंट मिड में है। परपेंडिकुलर का मतलब होता है कि जैसे ये AD है, BC है, तो इस BC पर AD 90 डिग्री बनाते हुए ऐसे जा रहा है ऊपर। परपेंडिकुलर का मतलब होता है 90 डिग्री बनाना। और बाइसेक्टर का मतलब होता है कि ये जो D पॉइंट है ये BC के मिड में है, ये AD BC को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है। इसका मतलब जो BD है वो CD के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, अब प्रूव क्या करना है? प्रूव ये करना है कि जो ट्रायंगल ABC है वो आइसोस्केल हो जिसमें AB और AC इक्वल हो। ठीक है, देखो आइसोस्केल होगा तो ऐसा भी हो सकता है कि AB is equal to BC हो जाए, या AC is equal to BC हो जाए, या फिर AB is equal to AC हो जाए। तो पार्टिकुलर इन्होंने बता रखा है कि आपको बस यही बताना है कि AB AC एक दूसरे के इक्वल है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं सॉल्यूशन। देखो सबसे पहले बात करेंगे हम इस ट्रायंगल और इस ट्रायंगल में। So in triangle A D B and triangle A D C we have, ठीक है, तो क्या मिलेगा हमें? देखो सबसे पहले हमारे लिए ये जो BD है वो इक्वल हो जाएगा CD के। अब इसका कारण क्या होगा? इसका कारण होगा AD is bisector of BC। AD क्या है? BC का बाइसेक्टर है। अच्छा, अब यहाँ पर क्या होगा कि जो हमारा एंगल है, एंगल ADB वो इक्वल हो जाएगा एंगल ADC के। अब इसका रीजन क्या होगा? 90 डिग्री ईच। अब ये 90 डिग्री कैसे पता चला? देखो यहाँ पे क्वेश्चन में बोला है परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर का मतलब यहाँ भी 90 डिग्री बनाएगा और यहाँ भी 90 डिग्री बनाएगा। ठीक है, आगे देखो क्या होगा, तो यहाँ पर AD जो है AD के इक्वल हो जाएगा, इसका रीजन होगा ये कॉमन है, ठीक है, ये वही लाइन है तो ये कॉमन ही होगा। तो अब देखो यहाँ पर ये क्या है, ये साइड है, ये एंगल है और ये साइड है। तो so triangle ADB is congruent to triangle ADC। अब कौन से रूल से, बाय SAS रूल से, ठीक है। अब देखो जब ये दोनों ट्रायंगल कंग्रेंट हो गए तो किन्हीं दो कंग्रेंट ट्रायंगल के करस्पॉन्डिंग एंगल या फिर करस्पॉन्डिंग साइड्स एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर अब ये वाली जो साइड है AB वो इक्वल हो जाएगी AC के। So AB equal to AC, इसका रीजन क्या होगा, by CPCT, corresponding part of congruent triangle, ठीक है। अब ये जब कंग्रेंट हो गया और ये दोनों साइड इक्वल हो गई तो आखिरी में हम ये बोल सकते हैं, सो देयरफॉर, पेन नहीं चल रहा है, पेन बदल लें। So therefore triangle ABC is an isosceles triangle in which AB equal to AC। तो हमने यहाँ पर प्रूव्ड कर दिया, ठीक। अब देखो आइसोस्केल का मतलब होता है किसी एक ट्रायंगल जिसकी दो साइडें आपस में बराबर हों। तो यहाँ पर AB is equal to AC है, आपस में बराबर है, तो ये आइसोस्केल ट्रायंगल हो गया, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।